ठीक है सर। कल एक क्वेश्चन किया था हमने प्रोजेक्ट आईआरआर और इक्विटी आईआरआर पर, और उससे आगे चल रहा है। अब सुनो मेरी बात ठीक से। अ, आपके अगर मैं कहूँ, हाँ जी सुनोगे ध्यान से, अगर मैं कहूँ कि यार कैपिटल बजटिंग में अगर कुछ बचा हुआ है तो एक बचा हुआ है हमारा एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू और एक बचा हुआ हमारा सिमुलेशन। लिखना नहीं है, एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू और simulation. Sir explain difference in equity and project IRR once again. Vaijanti भी का कहना है यस। चलो तो वही एक्सप्लेन कर देता हूँ, शॉर्टकट भी बता रहा हूँ रोहन। हाँ आप लोगों को याद कैसी रहती है ये सारी चीजें, हद हो गई, मैं तो सोचा सब भूल गए होंगे। याद है सर, याद है। लिखो तो फिर एग्जाम्पल लिखो, पहले वही डिस्कस कर लेते हैं, ज्यादा अच्छा है। लिखोगे एग्जाम्पल? हाँ जी लिखना है, क्यों? क्योंकि काम आएगा एसएफएम में, कई जगह काम आने वाला है। ये कंपनी, ठीक है सर। सर ऐसे ही बनाए कि हम भी? हाँ जी ऐसे ही बनाओ, याद रहेगा ऐसे। और आपने इक्विटी से फंड अरेंज किया 3 लाख रुपए और 10% डेट लिया 2 लाख, तो टोटल जो फाइनेंस हुआ वो हमारा 5 लाख रुपए का फाइनेंस हुआ। सर आप क्या सीए इंटर पढ़ा रहे हो? हाँ जी मैं सीए इंटर ही पढ़ा रहा हूँ और मुझे ज़रूरत भी है। तो सर 5 लाख रुपए आपने उठाया टोटल 5 लाख रुपए, और इसको आप बचपन में कैपिटल एम्प्लॉयड भी बोलते थे, कैपिटल एम्प्लॉयड, ठीक है सर। और इस 5 लाख रुपए को आपने किसी प्रोजेक्ट में लगा दिया, प्रोजेक्ट।
और प्रोजेक्ट में लगा दिया तो उससे आपने कमाया EBIT, earning before interest and tax. ठीक है सर, ठीक है, कोई बात नहीं, चलता इतना। और ईबीआईटी कितना कमाया सर? तो ईबीआईटी ले लेते हैं हम लोग 80,000। ठीक है, assume no tax, assume no tax, calculate first return on investment, return on investment या क्या बोलते हो आप इसको, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, अभी एक ही बात है। और दूसरा हमें निकालना है return on equity. Sir return on capital return on investment को हम बोलते हैं आरओआई और इसको क्या बोलते हैं आरओई। ऐसे ही कुछ करते थे बचपन में, बचपन याद है कि नहीं है आपको पता नहीं। एक चैप्टर हुआ करता था रेशियो एनालिसिस। अगर रेशियो एनालिसिस नहीं भी किया तो भी समस्या नहीं है, ये सिंपल कॉन्सेप्ट है और आपसे बना, इसमें कुछ था ही नहीं। अगर मैं कहूँ एक होता है ईबीआईटी, ईबीआईटी मतलब 80,000, ये 80,000 में से अभी सर 16% आ गया। चलो कोई बात नहीं। तो मैंने कहा यार ईबीआईटी आ गया एटीन थाउ-, अ, अ, अस्सी हजार, ठीक है। ये 80,000 आपने किसके लिए कमाया है? सिर्फ इक्विटी के लिए कमाया है या डेट के लिए कमाया है या दोनों के पैसों पे? सर दोनों के पैसों पे कमाया है ना, यस। अगर मैं इसमें से माइनस कर देता हूँ इंटरेस्ट, हाँ सर, अगर मैं इंटरेस्ट माइनस कर देता हूँ तो 2 लाख का 20% 20,000 इंटरेस्ट हो गया, 2 लाख का 10%, तो बोलो कितना आ गया सर? 60,000 आ गया। 60,000 क्या आ गया? अर्निंग बिफोर टैक्स, और यही अर्निंग आफ्टर टैक्स है। ये किसके लिए कमाया?
हाँ वो निशांत बिल्कुल सही है कि सर ये एटी थाउजेंड तो हमने दोनों के लिए कमाया था, ये ईबीटी अब किसके लिए बचा? सर ये तो अब सिर्फ इक्विटी के लिए बचा है। तो अब मुझे निकालना है कि रिटर्न ऑन इक्विटी कितना आएगा और रिटर्न ऑन डेट कितना आएगा। बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल एग्जांपल लिया है और टैक्स भी नहीं लिया कि भाई आपको टैक्स से समस्या होती है ना बहुत ज़्यादा, आप टैक्स से परे-, परेशान हो जाते, तो मैं आपसे कहता हूँ चलो टैक्स भी नहीं लेता। तो चले, yes sir, return on investment मतलब रिटर्न ऑन प्रोजेक्ट बोल सकते हैं, प्रोजेक्ट पे कितना कमा रहे हैं। तो सर प्रोजेक्ट में पैसा लगाकर हमारे पास आ रहा है एटी थाउजेंड। फॉर्मूला नहीं लिखवा रहा हूं यार, फॉर्मूला क्या करोगे लिखकर, बहुत हो गया फॉर्मूला। और डिवाइडेड बाय ये किसके, इस डिवाइड किससे करूंगा इसको, बस इतना सा क्वेश्चन है। एटी थाउजेंड को डिवाइड किससे किया जाए। अच्छा निकल ही गया यार सर, निकल गया। हम इतने भी सर पांच लाख रुपए से डिवाइड करोगे इंटू हंड्रेड, हाँ पांच लाख रुपए से डिवाइड करेंगे तो एटी थाउजेंड डिवाइडेड बाय पांच लाख इंटू हंड्रेड, परसेंटेज में आ गया सिक्सटीन परसेंट। और मैं आपसे बोल रहा हूं रिटर्न ऑन इक्विटी निकालना है, मतलब इक्विटी के लिए कितना कमाया एटी थाउजेंड, एटी नहीं सिक्सटी थाउजेंड, और इसको डिवाइड किससे करेंगे फाइव लाख। मुकुंद का कहना है सर कितना क्लास और लगेगा कैपिटल बजटिंग में। मैंने आपसे पहले भी बोला था, कल भी बोला हूँ कि किसी भी हालत में मैं मंडे को पोर्टफोलियो मैनेजमेंट स्टार्ट करवाऊंगा। परसेंटेज चाहिए मुझे इसका सर सिक्सटी थाउजेंड नहीं पाँच लाख नहीं होगा यार, डिवाइड पाँच लाख से थोड़ी ना होगा, डिवाइड तीन लाख से होगा। यस, साठ हजार divided by three lakh into hundred, twenty percent. ठीक, अब सुनो, सीए इंटर में एक फॉर्मूला पढ़ा था रिटर्न ऑन इक्विटी का। अब सीए इंटर याद दिला रहा हूं मैं कैसे करते थे, और कोई होगा जो मुझे समझाएगा कि क्या कह रहा है फॉर्मूला। फॉर्मूला ऐसा था, सुनोगे बेटे ये फॉर्मूला काम आएगा और फॉर्मूले का लॉजिक आपको पता है। उनका ये कहना था यार रिटर्न ऑन इक्विटी निकालने का फॉर्मूला।
ध्यान से समझ रहा बेटे, काम आएगा ये फ्यूचर में। Sir return on investment plus return on investment minus AD P divided E, gearing बोलते हैं इसको। Earning available to share holder divided by equity capital. हाँ अभी तो अर्निंग अवेलेबल हमारे पास इतना है नहीं, वो वाला फॉर्मूला नहीं यार, बच्चे वाला फॉर्मूले की बात नहीं कर रहा हूँ, ये तो आपको अच्छे से पता है, मैं इस फॉर्मूले की बात कर रहा हूँ। सर रिटर्न याद रखना कि ये काम आएगा, एक टॉपिक कराऊँगा मैं गियरिंग ऑफ बीटा, वहाँ काम आएगा, वहाँ भी याद दिला। हाँ कैपिटल स्ट्रक्चर में पढ़ते थे, यस। बताइए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना है? Sir return on investment 16 plus return on investment कितना है 16, और डेट वाले को कितना देना क्योंकि टैक्स तो है नहीं है। सर 10, डेट कितने का है? सर डेट है 2 लाख रुपए का, 2 लाख, और डिवाइडेड बाय ये कितने का है 3 लैक्स। बताओ आंसर कितना आएगा? और कोई शक की बात नहीं, आंसर कितना आएगा? 20% ही आएगा। लिखा, लिख लिया है? हाँ जी कनिष्क, कनिष्का 20% ही आएगा। ये सब चीजें जो सीख रहे हो ना, आपको पता है कि कैपिटल बजटिंग में क्यों टाइम लगा, इसकी वजह एक वजह भी है, क्योंकि सारी बारीकियाँ मैं समझाने वाला हूँ जो आगे काम आने वाला है। अक्षय क्या कहना सर डिबेंचर होगा तो, डिबेंचर मतलब डेट, अगर उसमें बहुत सारी कंडीशन हो सकती है, डिबेंचर होगा तो क्या होगा, मतलब कंडीशन में नहीं लेकर चल रहा हूँ, मान लो डेट है तो डेट, डिबेंचर हो कोई चाहे कुछ भी हो यहाँ के लिए। रोहन का कहना है सर ये फॉर्मूला वॉर्मूला हमको याद होता नहीं है, फॉर्मूला याद होता नहीं है, ये बताओ कि ये क्या लॉजिक क्या है इसके पीछे। लॉजिक बड़ा सिंपल सा है भाई, सुनो ध्यान से समझो मेरी बात को, ध्यान से समझो, नहीं तो आगे काम आने वाला है ये फॉर्मूला।
ठीक है सर। और बाकी जगह पढ़ाया नहीं जाता, उनका कहना है कि यार सीए इंटर से पढ़ा हुआ है। तो अब सुनो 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 बच्चों सुनो, लॉजिक लगाते थोड़ा सा। सर टैक्स होता तो क्या होता, टैक्स सेविंग्स कर लेते, आफ्टर टैक्स करते। अभी मैं मान के चलूँगी कोई टैक्स नहीं है, और जब टैक्स आएगा ना, बहुत सारा इफ एंड बट है। अभी मैं इस फॉर्मूले पे पूरी तरह से नहीं जा रहा हूँ, सिक्योरिटी वैल्यूएशन करके चैप्टर है, वहाँ डिस्कस करेंगे। टैक्स होता तो मैं यहाँ आफ्टर टैक्स ले लेता, डेट भी आफ्टर टैक्स लेता। खैर अभी मैं नहीं जा रहा हूँ, अभी कुछ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। सुनो सुनो बच्चों, सुनो सुनो सुनो, एक बात बताओ, एक बात पूछ रहा हूँ, टोटल मिलाकर सर हमारी कमाई कितनी हो रही है, चाहे डेट का पैसा हो चाहे इक्विटी। सर 16% की तो कमाई हो रही है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। ठीक है, 16 की तो हो ही रही है। अब एक बात बताओ, चाहे 3 लाख रुपए, इसका तो 16% मिल ही रहा है। ठीक है सर, कोई समस्या नहीं। अब, अब सुनो मैं क्या कह रहा हूं, अब ध्यान से समझना। सर हमारे जो 3 लाख रुपए, मैं इक्विटी हूं, मैं इक्विटी हूं और मैं अपने हिसाब से सोच रहा हूं, हमारे जो 3 लाख रुपए है उस पर तो हम 16 कमा ही रहे हैं। ठीक है, और सर एक फायदा और देखो ना सर, क्या फायदा है सर, ये देखो और भी एक्स्ट्रा हो रहा है ना सर। कैसे एक्स्ट्रा हो रहा है सर, हम बता रहे हैं कि 2 लाख रुपए जो हमने लिया, 2 लाख, वो कितने परसेंट पे लिया, 10, हमको तो 10 देना है ना, 10%। और हमारी जो कमाई हो रही है देखोगे तो इस 2 लाख पे भी हमें कितने की कमाई हो रही, इस 2 लाख पे भी सर, 2 लाख पे भी 16% की तो कमाई हो रही है, तो यार एक्स्ट्रा भी तो कमा रहे हो। 3 लाख पर ये जो, ये जो 16% कमा रहे हो, ये 3 पे भी कमा रहे हो, 2 पे भी कमा रहे हो। ठीक है, तो इस 2 लाख पे एक्स्ट्रा भी तो मिल रहा है सर, कितना सर, 2 लाख अमाउंट में कोई बता सकता है कि अमाउंट में सर 2 लाख का कमाएँगे 16%, सर 2 लाख का 6% हम एक्स्ट्रा कमा रहे हैं, है ना यार। हाँ बोलो, 2 लाख जो है डेट का हम कितना एक्स्ट्रा कमा रहे हैं, 16 माइनस 10, हाँ 2 लाख का 16% माइनस दस, टेन परसेंट एग्री है, बारह हजार, बारह हजार रुपए और कमाई हो रही है। और हमारा पैसा कितना लगा एक्चुअल में सर, हमारा तो 3 लाख ही रुपए लगा। तो इस 3 लाख पे मेरा तो पैसा 3 लाख ही लगा, इस 3 लाख पे मैं 16% भी कमा रहा हूं, वही मैंने फॉर्मूला लिखा है। अगर मैं कहूं कि मैंने कुछ नहीं लिखा है, ये भी कमा रहा हूं 3 लाख पे, ये भी कमा रहा हूं 3 लाख पर, या मैं सिंपल सी लैंग्वेज यूज करूं तो ये सब मैं किस पे कमा रहा हूं, 3 लाख पे, ये तो कमा ही रहा हूं और साथ में ये भी कमा रहा हूं। या अमाउंट लिख देना। हाँ बोलो, बाकी बहुत सारी चीजें हो सकती है, मैं अभी पूरी तरह से इस फॉर्मूले के पीछे नहीं भाग रहा हूं, बच्चों ने पूछ लिया था तो मैंने बता दिया कि क्या है। ठीक है सर।
हाँ आप रिस्क प्रीमियम ना मान लो, उठाया और दिया तो रिस्क का सर मान लो अगर हम कम कमाते तो बर्बाद हो जाती। वही तो है यार, वही तो फाइनेंस पढ़े हो आपने, आपको विश्वास ही नहीं होगा, आपने एमएम मॉडल कर लिया और यही तो पढ़ा था। अगर मैं कहूँ प्रोजेक्ट आईआरआर, तो अभी थोड़ा सा डिस्कस करना सर, 5 लाख रुपए पे मैं कह रहा हूँ कि मैं इक्विटी हूँ, मैं कितना कमा रहा हूँ, डेट वाले को देने के बाद मेरे पास नेट कितना बच रहा है। Project IRR just like return on investment, question number 2 ही कर रहा है अभी, and it is calculated for debt and equity both. ठीक है सर, आज क्लास न-, लंबी जाएगी, 9:30 तक जाएगी, क्योंकि आपने हाफ एन आवर हमारा इसमें लगाया है ना। तो सर कितना आया था भाई, कोई बताएगा प्रोजेक्ट आईआरआर कितना आया था? कुछ आया था 18 पॉइंट, पिछला क्वेश्चन किसको याद है, कोई है ऐसा? प्रोजेक्ट आईआरआर कितना आया था? मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, बेस कुछ नोट्स भी नहीं है। हाँ जी, काश कोई बता दे कि प्रोजेक्ट आईआरआर कितना आया था। 18 पॉइंट कुछ आया था, 18.49। Thank you, thank you so much. 18.61 और equi-, equity IRR just like return on equity and it is calculated for Equity only. Debt कितना था? 150 था शायद, 150 करोड़, और इक्विटी था 50 करोड़। आंसर 18.61 minus 15 into 150 divided by 50 plus 8, 29.44, अच्छा 28.17। हाँ वही तो 29.44 आ रहा है। ईशा का कहना है 28.17, मुझे नहीं मालूम इतना डिफरेंस क्यों आ रहा है, वजह क्या है। 18.61 minus 15 divided by 150 divided twenty nine point, twenty nine point four four, और एक्चुअल में हमारा कितना आना था पता नहीं, देख लेना, आपने वो ट्रायल एंड एरर मेथड से किया था। सर कल के कैलकुलेशन में 28.17% आ रहा है, 28.17 आना चाहिए। हो सकता है कि कहीं गड़बड़ हो, मुझे नहीं मालूम कि कहाँ गड़बड़ हुआ है। 18.61 सही है ना? हाँ वो इंटरपोलेशन से आया था, पर अगर मैं कहूँ कि इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता। ये अगर 18.61 है तो उसके हिसाब से आप देख लेना, थोड़ा सा चलता है। अच्छा केडी 10% है, केडी 10% है। पिछले कल वाले क्वेश्चन में केडी 10% नहीं था शायद, मुझे याद नहीं है यार। खैर मैं आपको कॉन्सेप्ट बता चुका हूँ, कैलकुलेशन आप देख लेना कि कहाँ गड़बड़ हुआ होगा।
थोड़ा सा अंतर चलता है, 29.44 यार। हाँ, आप अपने हिसाब से कैलकुलेशन देख लेना, कॉन्सेप्ट मैं समझा चुका हूं, आप इक्विटी आईआरआर ऐसे भी निकाल सकते हो। केडी 15 है तो मैंने 15 ही लिया है, ठीक है। हाँ जी, कॉन्सेप्ट मैं दे चुका हूं, तो मैं ज़्यादा अब टॉपिक पे आता हूँ, टॉपिक पे आता हूँ, टॉपिक पे। क्वेश्चन नंबर 10 में डाउट है तो ये लो क्वेश्चन नंबर 10 शुभ हो जाए। क्वेश्चन नंबर 10 में डाउट्स आ रहा था बच्चों को, एक बार क्वेश्चन नंबर 10 भी डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 10 में दो डाउट्स आ रहे थे। मैं आपको जो मेरे पास मैसेजेस आए हैं वो डाउट्स क्या क्या है जरा सुनो। किसी ने बनाया है क्वेश्चन नंबर 10 तो सुनना डाउट्स क्या है। डाउट पहला ये है कि सर यार बाइक जो है अभी 55,000 की है, ठीक है, अगर आज कर-, खरीदेंगे तो 55,000। फिर उनका कहना है सर आज नहीं खरीदते, एक साल बाद खरीदते, तो एक साल बाद अगर खरीदते हैं हम लोग, पहले पहला वाला डाउट डिस्कस कर रहा हूं, एक साल बाद खरीदते हैं तो अगर मैं कह रहा हूं आज खरीदते हैं आज और एक साल बाद और दो साल बाद, तो सर अगर अभी 55,000 लिया तो यहाँ 55,000 का पहले साल का फैक्टर लेना चाहिए। क्वेश्चन सुन रहे हो ना, समझ रहे हो ना बच्चों का क्या डाउट आया था। बच्चों का डाउट कहना है कि सर आज खरीदे तो 55,000 लग रहा, अगर एक साल बाद खरीदे तो 55,000 थोड़ी ना होगा, 55,000 का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर होगा। क्या ये सही है? जिसने भी मुझसे कहा था कि सर ऐसे होना चाहिए था। होमवर्क बनाना, बनाया ही नहीं है तो कैसे पता होगा किसी को? हाँ, एक्चुअल में क्वेश्चन था ही नहीं है कि आज खरीदे कि एक साल बाद खरीदे कि दो साल बाद, ये पूछा नहीं जा रहा क्वेश्चन में। क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा आज खरीद के तीन साल तक चलाए तो क्या होगा, या फिर हर दो दो साल में रिप्लेस होगा, या तो हर, बात समझ रहे हैं, हम हर साल चेंज करेंगे, या तो हर दो दो साल में चेंज करेंगे, या तो हर तीन तीन साल में चेंज करेंगे। मतलब खरीदना तो आज ही है। ये यार ये शब्द देखो, ऑप्टिमम, ऑप्टिमल रिप्लेसमेंट पीरियड बोलेगा तो आपको यही मानना पड़ेगा।
ठीक है सर, एक तो बात ये समझ में आई कि ये तो हो ही नहीं सकता कि 55,000 और 55,000 का फैक्टर नहीं करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन मैंने इस टाइप का करवाया हूँ। हाँ जी, ऑप्टिमल रिप्लेसमेंट साइकिल, हाँ होमवर्क किया है, गुड। और दूसरा बच्चे इस, इस करंट प्राइस से के चक्कर में परेशान हो गए, सर ये करंट प्राइस क्या बोल रहा है भाई, ये सेल्वेज वैल्यू है यार, आप एक शब्द से कैसे पकड़ सकते हो? आप खुद सोचो, जो resale value of used bike at current price का मतलब क्या कि यार आज के प्राइस के हिसाब से, हम ये नहीं सोच रहे कि कुछ इन्फ्लेशन वगैरह है, आज के हिसाब से एक साल पुरानी बाइक 35,000 में बिकेगी। अच्छा बना लिया है सर हम लोग, ओके ओके मैं सहमत हूँ। मैं क्या बोल रहा हूँ, करंट प्राइस से परेशान है बच्चे कि सर करंट प्राइस मतलब बोल रहा कि आज का प्राइस, वो अभी के हिसाब से सोच रहा है कि वन ईयर बाइक जो है, जो एक साल पुरानी बाइक है वो 35,000 में बिक जाती है, तो आपकी भी अगर एक एक साल यूज करोगे बाइक को तो यूज करने के बाद 35,000 की बिकेगी, ये कहना चाहता है। यस, सीधी सी बात है, शुद्ध हिंदी में बोलूं तो ये स्क्रैप वैल्यू है, ये स्क्रैप वैल्यू सही है मानसी, ये स्क्रैप वैल्यू है। ठीक है जी, दैट्स इट, आगे चल रहा हूं मैं। हाँ सर, हाँ डिस्काउंटेड का आपका डाउट नहीं था, कोई बात नहीं, किसी बच्चे का आया था वो मैंने डिस्कस कर लिया हूँ। अब सुनो, क्लास स्टार्ट करें यार हम लोग। यस। सुनो बच्चों, CAPITAL BUDGETING हम लोगों को ख़त्म करना है, बहुत हो गया, इससे ज़्यादा हम लंबा नहीं खींच सकते। अब देखा जाए तो एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू एक कॉन्सेप्ट बाकी है और दूसरा कॉन्सेप्ट बाकी है सिमुलेशन। एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू का एक भी क्वेश्चन नहीं डाला है एएफएम में, हालांकि कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट है, आपके स्टडी मैट चेक करोगे ना उसमें कॉन्सेप्ट है, और ये कॉन्सेप्ट आपका सीए इंटर में भी था, पर उसका एक भी क्वेश्चन नहीं डाला है। सर हमारी बुक में है कि नहीं? हाँ, मैंने एक क्वेश्चन डाल दिया है, अ, आईसीएआई का ही पहले का उठाकर एक क्वेश्चन डाल दिया। इट मीन्स एक तो ये क्वेश्चन, ये कॉन्सेप्ट बाकी है और इसका एक ही क्वेश्चन है, हम करेंगे, वो भी आईसीएआई का ही क्वेश्चन है, मैंने कहीं बाहर के क्वेश्चंस नहीं डाले। और सर सिमुलेशन ये भी एक टॉपिक है, इसका भी एक भी क्वेश्चन नहीं है, हालाँकि एक इलस्ट्रेशन है जो मैं आपको करवाऊँगा, दैट्स इट। मतलब सर देखा जाए तो कैपिटल बजटिंग में यही दो टॉपिक बाकी है। हाँ, इस एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू कॉन्सेप्ट है पर इसके क्वेश्चंस नहीं है, और सिमुलेशन भी है, कॉन्सेप्ट्स है पर इसके क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चंस नहीं है एक्चुअल। पर अब सुनो इंस्टीट्यूट की बात, एक कॉन्सेप्ट है, आईसीएआई ने मौज नहीं की। अब देखो मैं क्या कहना चाहता हूं, एक कॉन्सेप्ट है हिलियर मॉडल और हर्ट्ज मॉडल, लिखवाऊँगा मैं उसका। आईसीएआई ने बेसिक, अगर आप बुक देखोगे ना यार कि कुछ कॉन्सेप्ट डाला होगा, ये नाम भी नहीं डाला, कहीं भी ये नाम नहीं डाला है, और उसका क्वेश्चन दे दिया, और क्वेश्चन एक दो नहीं चार पाँच क्वेश्चंस है। ओहो, मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं जो पढ़ाने जा रहा हूं वो आपको देखने को भी नहीं मिलेगा, लेकिन उसके चार चार क्वेश्चन डाल रखा है इंस्टीट्यूट ने। ठीक है सर, तो करे लिखोगे Hertz model and Hillier model. ठीक है, करना है भाई, करना है, चाहे आपकी बुक में हो ना हो, पर बुक में क्वेश्चंस तो है कैपिटल बजटिंग के। लास्ट लास्ट में जो होते ना टी वाई के चार क्वेश्चंस है। तो मुझे लगा था ये टॉपिक ही नहीं है, जब खोला गया तो यार ये तो टॉपिक है भाई। कोई ये नहीं पूछेगा कैपिटल बजटिंग कब खत्म हो रहा है, कल ही खत्म हो रहा है, आज ही खत्म, मतलब मंडे को नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, मैं इतना जानता हूँ। देखो अमित का कहना सर किस टॉपिक पे, कुछ नहीं है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है। और सुनो ये आता है आपको, आश्चर्य की बात है कि ये कुछ नया नहीं है, ये आपको आता है, और जो आपको आता है मुझे वही पढ़ाना है बस, और कुछ नहीं करना। ठीक है सर, पर अ, क्योंकि चार पाँच क्वेश्चन डले हुए हैं तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हुआ। पहला रोट क्या करने वाले हैं वो मैं आपको समझा दूं।
In this topic we calculate, नाम सुना सुना लग रहा है, बिल्कुल सुना सुना लग रहा है, क्योंकि सीए इंटर में भी एक क्वेश्चन हिलियर मॉडल का डाला हुआ है। In this topic we calculate, खैर मैं सीए इंटर का नाम ही क्यों लूं यार, मैं तो ये मान के चल रहा हूं कि कुछ नहीं पढ़ा है, ठीक। In this topic we calculate standard deviation of NPV. Sir standard deviation of NPV मतलब क्या हमने निकाला है क्या आपकी क्लास में कैपिटल? हाँ जी, स्टैंडर्ड एनपीवी बहुत सारी रहती थी, प्रोबेबिलिटी रहता था, तो सर हम, अ, प्रोबेब एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालते थे और फिर एक्स माइनस एक्स बार करते थे, फिर x minus x bar square into probability करते थे, फिर स्क्वायर रूट करते थे, वही तो है। तो सर ये क्या नया चक्कर है, वही तो मैं समझाने वाला हूँ। डिपेंडेंट कैश फ्लो, सर ये क्या होता था? मान लो एक लाख रुपए आज का आप जा रहा है, एक लाख रुपए, ठीक है, और फिर हम ऐसा करते थे, फर्स्ट ईयर में आएगा, मैं आपको याद दिला रहा हूँ चीज़ें और ज़रूरी है जो पढ़ा रहा हूँ, बहुत ज़रूरी है, आप जितने मजे ले लो, ये कॉन्सेप्ट, ऐसा कॉन्सेप्ट समझाने जा रहा हूँ, समझ में आएगा अभी धीरे से। एक लाख रुपए और एक लाख रुपया आज हमने लगाया तो सर कितना पैसा आ सकता है, वो मैंने कहा फर्स्ट ईयर में कितना आ सकता है, यहाँ लिखा मैंने फर्स्ट ईयर। सर इसको ड्रॉ करेंगे कि हाँ कर लेना, थोड़ा सा रुक के करना, नहीं तो आपकी कॉपी खराब होगी तो फिर मुझे बोलोगे। तो सर कितना आएगा, मैं कह रहा हूँ कि या तो एटी थाउजेंड भी आ सकता है इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सिक्स, या तो सिक्सटी थाउजेंड भी आ सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर फर्स्ट ईयर में। और सेकेंड ईयर में कितना आएगा? तो मैंने कहा सेकेंड ईयर में डिपेंड करता है कि पहले साल क्या आ रहा है। सर पहले साल एटी थाउजेंड आ रहा है, पहले साल मुझे ऐसा लग रहा है कि ज्यादा आएगा, तो फिर पॉइंट सेवन, पॉइंट थ्री, तो सर फिर कितना आ सकता है? मैं कहता हूं क्योंकि पहले साल ज्यादा है तो दूसरे साल भी सेवेंटी थाउजेंड आ सकता है और फिफ्टी थाउजेंड आ सकता है, ठीक है। और अगर पहले साल ही कम आया तो दूसरे साल क्या आ सकता है? दूसरे साल point seven, point three, sir मान लो दूसरे साल आ सकता है ये फिफ्टी फाइव थाउजेंड आ सकता है और फोर्टी फाइव थाउजेंड आ सकता है। ऐसे कैश फ्लो डिपेंडेंट, हाँ डिसीजन ट्री टाइप का है, ऐसे हालांकि जरूरत नहीं पड़ेगी हमको डिसीजन ट्री की। मेरा पहला क्वेश्चन, ये जो कैश फ्लो है ये डिपेंडेंट कैश फ्लो है या इंडिपेंडेंट कैश फ्लो है? सर समझ में नहीं आया, दूसरे लैंग्वेज में समझा। क्या सेकेंड ईयर का कैश फ्लो, क्या सेकेंड ईयर का कैश फ्लो फर्स्ट ईयर के कैश फ्लो पर डिपेंड करता है कि नहीं? मतलब हमें फर्स्ट ईयर का पता लगेगा, सेकेंड ईयर का किस पे डिपेंड कर रहा है? फर्स्ट ईयर पे। डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट है? सर डिपेंडेंट है, यस। बस इसी को मुझे लिखवाना। ये जो बात बोला है ना आपने डिपेंडेंट कैश फ्लो, काश ये दो घंटे आपको याद रहे, बस ये दो घंटे के लिए मुझे चाहिए, बाकी तो फिर मेरा काम हो गया। Sir dependent on first year cash flow, बिल्कुल सही चंद्रकांत, ये चीज मैं लिखवाने वाला हूं। These are dependent cash flow and second year cash flow depends on first year. इतना लिख लिया है। बिल्कुल धीरे पढ़ाऊंगा इस टॉपिक को, बिल्कुल धीरे पढ़ाऊंगा सर। ऐसे में कैपिटल बजटिंग होगा एक साल बाद, मुझे मतलब नहीं, पर इस टॉपिक को तो मुझे अच्छे से करवाना है आपको। पांच पांच क्वेश्चन डाला इंस्टीट्यूट ने। हाँ लिख लो मानसी, ऐसा नहीं है मुझे बिल्कुल जल्दी नहीं है।
आराम से बना लो, मैं रुका हुआ हूँ। ठीक है, सभी का हो गया होगा, मुझे उम्मीद। इंडिपेंडेंट। अब जवाब देना मुझे। सर एक लाख रुपया लग रहा है प्रोजेक्ट में, पैसा जाएगा, ठीक है, तो पॉसिबली है, possibility point six, point four, eighty thousand, sixty thousand, point seven, point three, five thousand, five thousand and forty thousand. ये जो मैंने कैश फ्लो लिखा है सेकेंड ईयर का, वन ईयर टू, ये डिपेंडेंट है सेकेंड ईयर का कैश फ्लो या इंडिपेंडेंट? सोच समझ के बोलना, ये फाइनल सीए की तरह बोलना, डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट? वैजंती का कहना है इंडिपेंडेंट। उसकी वजह वैजंती ये तो नहीं कि मैंने ऊपर इंडिपेंडेंट लिखा है। निशिता इंडिपेंडेंट, मोनालिसा इंडिपेंडेंट, उसकी वजह ये तो, हाँ अनंत, थैंक गॉड चंद्रकांत।
हाँ, इंडिपेंडेंट, थैंक गॉड की समझ में आ गई ये बात। सर फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सेकंड ईयर में तो उतना ही आने वाला है। यस, चाहे अस्सी हजार हो चाहे साठ हजार, दिस इज इंडिपेंडेंट। नहीं वजंती, मैं मजाक कर रहा था, आप सीरियसली नहीं लोगे। अस्सी हजार और साठ हजार, ठीक है सर, इसको भी लिख लें क्या? Yes, these cash flows are independent cash flows. Ajay मुझे आपका समझ नहीं आ रहा किस चीज का बहुत ज्यादा डिफरेंस है। हाँ, प्रोबेबिलिटी वगैरह, केविन का कहना है कि सर अगर यहाँ प्रोबेबिलिटी पॉइंट एट हो जाता, यहाँ पॉइंट टू हो जाता तो ये डिपेंडेंट हो जाता। बात इतनी सी है, वैसे आता नहीं है पर मैं आपसे बोल रहा हूँ कि सब चीज सेम होना चाहिए सेकेंड ईयर का, थोड़ा भी अगर चेंज होगा तो फिर वो डिपेंड। ठीक है सर, ठीक। हाँ, वैल्यू भी कांस्टेंट है और प्रोबेबिलिटी भी कांस्टेंट है, अगर किसी में भी चेंज होता वो डिपेंडेंट हो जाता। This cash flow are independent cash flow because second year cash flow does not depend on first year cash flow. Sir वैसे हम कर क्या रहे हैं ये अभी आखिर धीरे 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 पहुंचेंगे वहां तक, अभी पहुंच नहीं रहे। अभी आज की, आज के एक घंटे में हम वहां कम से कम आधा घंटा और लगेगा वहां तक पहुंचने के लिए जो मैं समझाने वाला हूं। हाँ जी, हो गया है, नोट कर लिया आप लोगों ने। बाकी आप अपने हिसाब से नोट्स में लिख सकते हो कि नहीं सेकेंड ईयर का कैश फ्लो भी सेम है, प्रोबेबिलिटी भी सेम है, इसलिए इसका फर्स्ट ईयर से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला।
ठीक, डन। अब मजा आएगा, अब मजा आएगा बेटे, ध्यान से बताना, एग्जाम्पल करके लिखो ना यार, क्यों ध्यान से बताना। टोटल मिलाकर मैं दो एग्जाम्पल करवाऊँगा। हाँ राहुल सर, देखकर ही तो पता लग रहा है, आगे भी अभी टोटल मिलाकर मैं आपको दो एग्जाम्पल करवाऊँगा और दोनों ही एग्जाम्पल को दिल से करना, बहुत मतलब वो दोनों एग्जाम्पल अगर कर लिया तो आने वाले पाँच क्वेश्चंस यूँ बनने वाले हैं। वो दो एग्जाम्पल, इसमें से एग्जाम्पल नंबर वन लिखने जा रहा हूँ। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है एक लाख रुपए, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है एक लाख रुपए, ठीक है, ऐसे तो समझ में आ जाएगा आपको। Point three, point five, point two, sir कितना कितना आएगा? सिक्सटी थाउजेंड और इसको ले लीजिए फिफ्टी फाइव थाउजेंड और ये ले लीजिए फोर्टी थाउजेंड। और ये कब का है? ईयर वन का। अब मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि यार अगर फर्स्ट ईयर में सिक्सटी थाउजेंड आएगा, टोटल प्रोजेक्ट तीन साल का है, तो सर सेकेंड ईयर में कितना आएगा? सेकेंड ईयर में मुझे मालूम है कि सिक्सटी थाउजेंड ही आएगा। एक बार साठ हजार आएगा तो सेकेंड ईयर में भी सिक्सटी थाउजेंड आएगा और थर्ड ईयर में भी सिक्सटी थाउजेंड आएगा। एक बार साठ हजार आएगा, अगर इकोनॉमी अच्छा रहा, मार्केट अच्छा रहा तो फिर अच्छा ही अच्छा होने वाला है। और हमको यकीन है कि मेरा कैश फ्लो सिक्सटी सिक्सटी थाउजेंड है। सर अगर ये रहा तो सर फोर्टी थाउजेंड आएगा और यहाँ भी फोर्टी थाउजेंड आएगा।
और सर यहाँ रहा तो सॉरी फोर्टी नहीं फिफ्टी फाइव है, सॉरी गलती हो गई, फिफ्टी फाइव थाउजेंड आएगा और यहाँ भी फिफ्टी फाइव थाउजेंड और यहाँ फोर्टी थाउजेंड आएगा और यहाँ फोर्टी थाउजेंड। हाँ अब बना सकते हो बिल्कुल साथ साथ बना, इससे ज़्यादा नहीं जाऊंगा मैं, बनाना स्टार्ट कर सकते हो। तो सर प्रोबेबिलिटी क्या है साठ हजार आने की? अगर यहाँ थर्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी क्या सिक्सटी थाउजेंड आएगा? हाँ जी, ये लास्ट ट्रायल फिर से, अभी भी लैग है या फिर अभी कोई इश्यू नहीं है, प्लीज़ कंफर्म कर दीजिए, लास्ट ट्रायल है। ऑडियो क्लियर है और वीडियो अब क्लियर है, ठीक है। होता है बीच में ब्रेक चाहिए एक्चुअली, ठीक है सर। और जो ब्रेक मिलता है ना यार, उसमें ना थोड़ी पढ़ाई की बातें कर लिया करो। चलो जी वापस आ रहा है टॉपिक पे, टॉपिक पे, टॉपिक पे। अब सुनो भाई, सुनो सुनो सुनो, क्या ये सबका बन चुका है? यस। अब मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूं, अब इस पर आ जाते हैं यार, इस कॉन्सेप्ट पे। सर फर्स्ट ईयर में सिक्सटी थाउजेंड आएगा, यस। सेकेंड ईयर में भी सिक्सटी थाउजेंड आएगा, इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है? अगर फर्स्ट ईयर में सिक्सटी थाउजेंड आएगा तो हंड्रेड परसेंट है कि सर सेकेंड ईयर में सिक्सटी थाउजेंड आएगा। इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है? प्रोबेबिलिटी चाहिए मुझे, यहां कुछ लिखना है, बोलो क्या लिखूं? ये तो पॉइंट थ्री है, पर ये सिक्सटी तो अगला भी सिक्सटी, याद है हमने ऐसा किया था, इसमें दो था, इसमें एक ही है, तो बताओ यहां क्या लिखूं? One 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 one, sir ये वन, ये वन, मतलब इसके बाद हंड्रेड परसेंट, तो सर ये भी वन, ये भी वन, तो सर ये भी वन, ये भी वन। ऐसे कैश फ्लो को क्या बोला जाता है? डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है? डिपेंडेंट कि इंडिपेंडेंट? मतलब इसके बाद के कैश फ्लो, सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर का डिपेंडेंट कैश फ्लो है कि इंडिपेंडेंट कैश फ्लो है? जल्दी जल्दी, डिपेंडेंट, ठीक है। तो इसको वैसे बोला जाता है परफेक्टली dependent cash flows. ऐसे कैश फ्लो को बोला जाता है perfectly dependent cash flow. Discounting rate 10%, calculate NPV और calculate standard deviation in NPV. एक तो हमको निकालना है expected cash flow, standard deviation on NPV, sorry expected NPV और स्टैंडर्ड डेविएशन कैश फ्लो में नहीं निकालना है, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है एनपीवी में। ठीक है, अब सवाल क्या है, एक्सपेक्टेड एनपीवी कैसे निकाला जा सकता है? जल्दी जी, दो तरीके एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालने, कौन कौन से तरीके याद करो सर। एक तो इस पाथ, इसको बोलते पाथ सर, इस मान लो कि सिनारियो एनालिसिस बोलते थे ना यार, इस सिनारियो से एनपीवी कि सर मान लो कि पहले साल साठ हजार आएगा, दूसरे साल साठ हजार आएगा, तीसरे साल सिक्सटी थाउजेंड आएगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू किया माइनस एक लाख किया, एनपीवी आ गया। फिर दिस दिस दिस, फिर एनपीवी आ गया, फिर दिस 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 एनपीवी आ गया। या तो दूसरा और एक तरीका था, हाँ क्या कहा था sir, expected cash flow first year का निकाल लेते हैं, expected cash flow second year का निकाल लेते हैं और expected cash flow third year का निकाल लेते हैं और एनपीवी निकाल लेते हैं। दो तरीके हैं, किसी भी तरीके से कर सकते हैं। ठीक है, तो बोलो कौन से वाले तरीके से करना चाहिए, इस पाथ से किया जाए या फिर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो के हिसाब से किया जाए? मुझे नहीं लगता कि इतना बड़ा क्वेश्चन किया था हमने गोल्ड माइन वाला, उसके बाद तो ये क्वेश्चन में तो कुछ है ही नहीं है सर। हमें एनपीवी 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 अलग अलग निकालते, तीन एनपीवी निकालते और एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालते सर, सबसे अच्छा तरीका ना यार, बिल्कुल सही। चलो तो काम कर रहे हैं, पहला वाला काम कर रहे हैं year wise sir, year wise Rohan का कहना सर ईयर वाइज में क्या दिक्कत है, ईयर, ईयर वाइज भी निकाल सकते हो रोहन, जैसे आप बोलो। ठीक है।
मैं सबसे पहले निकाल रहा हूँ एक्सपेक्टेड एनपीवी। सभी का कहना है, सभी इस बात से सहमत हुए हैं कि सर आप एक काम कीजिए, सभी इस बात से सहमत हुए कि फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालिए और सेकंड ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालिए और थर्ड ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालिए और एनपीवी निकाल लीजिए। तीन तीन एनपीवी क्यों निकाल रहे हो सर? एनपीवी पाथ वन आप भी निकाल सकते हो, मैं कौन सा निकाल रहा हूँ, मैं तो लिखने वाला हूँ एनपीवी सीधा। Sir sixty thousand into one divided one point one zero एक दो तीन two point four eight minus one. तो सर ये आ गया four nine two two path two fifty five thousand two point four eight और path three forty thousand two point one lakh. Vaijayanti है three six seven eight five, three six seven five और पाथ थ्री का forty thousand into two point four eight seven minus lakh negative five twenty, सही है मानसी फाइव। तो क्या करें, एक्सपेक्टेड एन Four nine two two zero NPV आएगी, इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या है? चलो सवाल यह है कि four nine two two zero NPV आएगी, इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है? Four nine two two zero NPV आएगा, इस बात का क्या प्रोबेबिलिटी है? प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी से तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किशन का आंसर आया पॉइंट थ्री। पॉइंट थ्री कैसे आया भाई? पॉइंट थ्री कैसे आया? पॉइंट थ्री, सभी का आंसर पॉइंट थ्री है। हे भगवान, पॉइंट थ्री आया कैसे? याद करो, सुनो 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 बच्चों, सुन लो, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट की बात करते हैं यार। आज तो बहुत ज्यादा, आज तो मेन कॉन्सेप्ट मुझे करवाना है। वॉइस का प्रॉब्लम सभी को आ रहा है या सिर्फ अंश को प्रॉब्लम है? एक बार वॉइस ऑडियो क्लियर है ना यार? हाँ शुभ, बिल्कुल सही। अगर मुझे यहाँ का एनपीवी निकालना रहता और मैं बोलता इस एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो point six into point seven. हाँ बिल्कुल सही, ये बहुत काम की चीज है। सर क्या है probability? Point three into one into one, point three into one into one. Okay okay okay, इसलिए यहाँ क्या लिख रहा हूं मैं, पॉइंट थ्री। समझदार हो, समझदार हो। याद रखना ये जो Nishant point three into one into one है ना, ये काम आएगा आपको। आप इसको पॉइंट थ्री नहीं ले सकते, point three into one joint probability, बिल्कुल सही। Plus three six seven eight five into point five plus five two zero minus में है इंटू पांच तीन आठ पॉइंट टू। एक्सपेक्टेड एनपीवी आ गया। वैजंती का आंसर आया expected NPV three three zero five five, बिल्कुल सही, थ्री थ्री जीरो फाइव फाइव। कोई ऐसा तो नहीं है जिसने ऐसे कर रखा कि पहले साल का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दूसरे साल का और तीसरे साल का और फिर काम कर रहा है? कोई ऐसा तो नहीं है ना आप में से? क्या उनका भी एनपीवी जो कर रहा होगा, मुझे नहीं मालूम कोई कर रहा है कि नहीं कर रहा है बच्चे, पर अगर कोई कर रहा है तो क्या उनका भी आंसर थ्री थ्री जीरो फाइव फाइव आ गया है? मेरे ख्याल से कोई करता नहीं होगा, कोई इतना रिस्क क्यों लेगा। ठीक है, उतना ही आंसर आना है। अब हमको क्या निकालना, अब हमको निकालना स्टैंडर्ड डेविएशन।
Standard deviation sir on an average NPV आ रहा है three three zero five five, yes, पर फोर नाइन टू टू जीरो भी तो आ सकता है। हाँ सर, सर थ्री सिक्स सेवन एट तो डेविएट तो हो सकता है ना। तो हम टेबल बनाते थे, हम टेबल नहीं बना रहे, हम एक लाइन में भी तो काम कर सकते हैं। हाँ सर, एक लाइन में भी काम कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो मैं बता दूँगा। एक लाइन में आखिर स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकल सकता। सर एक्स हो गया फोर नाइन टू टू जीरो, हाँ जी बिल्कुल सही है, four nine minus three three zero five five, और ये जो आ गया डेविएशन उसका स्क्वायर, और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी थी सर? प्रोबेबिलिटी थी point three plus three six seven eight five minus three three zero five five square, और इस बात की प्रोबेबिलिटी है point five plus minus five two zero five two zero minus three three zero five five square, और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट टू, और फिर सबका क्या कर देंगे हम लोग? स्क्वायर रूट। आंसर चाहिए एच डी। कैलकुलेटर की स्पीड कैसी है आपकी, और सही कैलकुलेशन भी होना चाहिए। मुझे खुद को करना होगा क्या? Nishant one seven six three zero, one seven four three one, two hundred का अंतर क्यों आ रहा भाई? मानसी और निशांत, और भी आंसर एक बार आ जाए तो वन सेवन सिक्स थ्री जीरो, ठीक है, one seven six three zero, one seven six.
One seven five three zero है क्या? वन सेवन सिक्स थ्री जीरो, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके ओके। अब ध्यान से समझना मैं जो अब काम की चीज। अब एक मॉडल आया, सर मॉडल का नाम क्या है? हर्ट्स मॉडल। और हर्ट्स मॉडल बोलता क्या है सर, क्या नाम है लिखिए एक बार। या अब समझना हमारा टारगेट क्या है, हमारा टारगेट है वन सेवन सिक्स थ्री जीरो लाने का। और इनका हर्ट्स मॉडल में ये बो-, क्या बोलते हैं सर, एक बार पेज कौन सा दिखाना है, ये वाला नहीं, ये वाला नहीं, ये वाला पेज दिखाना, देख लो। ठीक है, अब बस आप साथ चाहिए भाई, साथ चाहिए मुझे, अब साथ चाहिए मुझे हर्ट्स मॉडल। ये क्या बोलता है सुनो, ये बोलता है कि आपने जो निकाला ना स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी कितना निकाला, हमने कहा हमने निकाला वन सेवन सिक्स थ्री जीरो। इनका कहना मेरे पास एक शॉर्टकट है, वन सेवन सिक्स थ्री जीरो निकालने का शॉर्टकट है, वाह सर। और वन सेवन सिक्स थ्री जीरो निकालने का क्या शॉर्टकट है सर? अब देखो वो क्या बता रहा है, इट मीन्स शॉर्टकट बता रहा वो वन सेवन सिक्स थ्री जीरो। और ये शॉर्टकट तभी लग सकता है, ये शॉर्टकट तभी लग सकता है, उसकी कंडीशन है। और कब लग सकता है? जब, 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 अ, जो है कैश फ्लो परफेक्टली डिपेंडेंट हो तब। अच्छा सर, यस।
When cash flows are perfectly dependent. तो लिखा Hertz model is used to calculate standard deviation in NPV when cash flow are perfectly dependent. ठीक, अब उनका क्या कहना, हाउ टू कैलकुलेट लिख लेते। अब ध्यान से समझो। उन्होंने कहा यार एक काम करो, सबसे पहला काम तो ये करो, फर्स्ट ईयर का जो कैश फ्लो है कितना है, sixty thousand, fifty five thousand, forty thousand, ठीक है। बोले उसके हिसाब से आप एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लो। निकाला जा सकता है क्या? एक बार रफली बताओगे मुझे फर्स्ट ईयर का expected cash flow, first year का expected cash flow, first year का sir sixty thousand into point three M plus fifty five thousand into point five M plus और forty thousand into point two M plus M R C, fifty three five hundred, ठीक है, बिल्कुल फ-, फर्स्ट ईयर का फिफ्टी थ्री फाइव हंड्रेड। क्या सेकेंड ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल सकते हो? सेकेंड ईयर का expected cash flow, second year का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो क्या कोई निकाल सकता है? तो सेम ही तो है, क्या टाइम पास कर रहा है, क्योंकि ये इसकी भी प्रोबेबिलिटी उतनी है, तो ये भी कितना आएगा fifty three five hundred. Five one six six seven क्यों सर? ये भी पॉइंट थ्री है, ये भी पॉइंट, ये पॉइंट थ्री है, ये पॉइंट फाइव है, ये पॉइंट टू है, सेम ही तो आएगा ना सर। यस। और थर्ड ईयर का expected cash flow fifty three five hundred, agree? हाँ सर। अच्छा डिवाइड कर दिया था थ्री से, एवरेज मार दिया था, बहुत अच्छी बात है, प्रोबेबिलिटी है तो डिवाइड कैसे कर दोगे?
ठीक है, अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, सुनो काम की बात। जॉइंट प्रोबेबिलिटी से करना है। हाँ, आप वन नहीं करते, वन प्रोबेबिलिटी वन से नहीं कर सकते, हम हमेशा जॉइंट, याद है वो गोल्ड माइन वाला क्वेश्चन? हाँ सर याद है, याद। हाँ अभी अभी सुनो मेरी बात। फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो मालूम है क्या? हाँ सर। और फर्स्ट ईयर का सिनारियो पता है ना, या सिक्सटी भी आ सकता है? यस सर, प्लीज एक बार फिर से बता देना फिफ्टी थ्री फाइव हंड्रेड कैसे आया? भाई sixty thousand into point three fifty, ये तो यार पहली क्लास में हमने किया हुआ है, पर चलो sixty thousand into point three, fifty five thousand into point five और forty thousand into point two. ठीक है सर, अभी सुनो मेरी बात समझने की कोशिश करो, मेरी बात समझने की कोशिश करो। मैं आपसे ये बोल रहा हूं, अब मैं क्या कर, कैल, क्या कैलकुलेट करवा रहा हूं वो समझना। सिक्सटी थाउजेंड भी आ सकता है, हाँ सर, और फिफ्टी फाइव थाउजेंड भी आ सकता है, यस सर, और फोर्टी थाउजेंड भी आ सकता है, हाँ सर। तो क्या आप फर्स्ट ईयर में standard deviation of cash flow निकाल सकते हो क्या? वाह sir, standard deviation of cash flow निकालना है यार मुझे, फर्स्ट ईयर का standard deviation of cash flow निकालना है, मुझे सेकंड ईयर का भी standard deviation of cash flow निकालना है, और मुझे थर्ड ईयर का भी standard deviation of cash flow निकालना है। निकल सकता है क्या? हाँ सर निकल सकता है, चलो निकालते हैं। Standard deviation of cash flow first year का sixty minus fifty three five hundred, sir sixty thousand minus fifty five hundred square, और इस बात की प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव है, पॉइंट थ्री है सॉरी, प्लस fifty five thousand minus fifty three five hundred square, इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फाइव और forty thousand minus fifty three five hundred square, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू। आंसर आ रहा है seven zero eight nine. Standard deviation of cash flow कब का? फर्स्ट ईयर का।
ऐसे ही कोई मुझे बता सकते हो standard deviation of cash flow second year का कितना आएगा? Standard deviation of cash flow second year का कितना आएगा? सर उतना ही आएगा ना यार, सेवन जीरो एट नाइन। और standard deviation of cash flow third year का कितना आएगा? सर उतना ही आएगा, seven zero eight nine, seven zero eight nine. अब यहाँ देखो काम क्या, इन्होंने एक फॉर्मूला दिया है और इन्होंने कहा कि sir standard deviation of NPV निकलेगा कैसे? बोले standard deviation of cash flow first year का divided by one plus R power one, standard deviation of cash flow second year का divided by one plus R power two, standard deviation of cash flow third year का divided by one plus R the power three. मतलब सर प्रेजेंट वैल्यू कर रहा है, यस, पहले साल जो स्टैंडर्ड डेविएशन आ रहा है उसका प्रेजेंट वैल्यू, दूसरे साल का स्टैंडर्ड डेविएशन उसका प्रेजेंट वैल्यू, और तीसरे साल स्टैंडर्ड डेविएशन उसका प्रेजेंट वैल्यू। हाँ सर ये इंटर का है, हाँ तो अभी इंटर में और भी चीजें आई थी, यहाँ कभी टू होगा, यहाँ फोर होगा, यहाँ सिक्स होगा, वो सब समझना है बेटे, वो इतना आसान नहीं है, घुस के पढ़ेंगे तो मजा आएगा, ऊपर से पढ़ना तो मैं फॉर्मूले से काम करवा दूँगा। बताओ पहले साल का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना? Sir seven zero eight nine divided by one point one zero power one plus seven zero eight nine divided by, आप पीवीएफ से मल्टीप्लाई कर सकते हो, अलाउ है, seven zero eight nine divided by one point one zero power three. Answer चाहिए।
One seven six three zero. Wow sir क्या शॉर्टकट है, मैं तो बताया ना कि शॉर्टकट बताया है करके। शॉर्टकट है ये हर्ट्स मॉडल का। कैसा लगा शॉर्टकट? कुछ नहीं करना है, पहले साल कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना और उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालना, काम खत्म, इतनी सी बात। तो बच्चों बताओ ये वाला तरीका ज्यादा अच्छा है कि ये वाला जो हमने पहले किया था वो वाला मेथड ज्यादा अच्छा, कौन सा वाला ज्यादा अच्छा है? सर हमको क्या फॉलो करना है? बेटे आपको बोलेगा करने के लिए, आप दोनों में से पाथ वाले से तो आप कर ही सकते हो, लेकिन क्वेश्चन जो है जब बड़ा आएगा आप फर्स्ट फॉलो कर सकते हो, फर्स्ट भी कर सकते हो, सेकंड भी कर सकते हो। अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो ना यार, मेरी बात, मुझसे मेरी बात तो सुनो। प्रॉब्लम क्या आएगी कि क्वेश्चन जितना सीधा है उतना क्वेश्चन आ-, सीधा आएगा नहीं। आप कोई भी एक मेथड फॉलो कर सकते हो, यहाँ बहुत सारी प्रोबेबिलिटी रहेगी और ये बहुत बड़ा, मैं आपसे बोल रहा हूँ बहुत सारा प्रोबेबिलिटी रहेगा, तब दिक्कत होगा। क्वेश्चन आएगा ना तो समझ में आएगा आपको, क्वेश्चन आएगा, आप दोनों ही मेथड फॉलो कर सकते हो, लेकिन क्वेश्चन से समझ में आ जाएगा कि हमको क्या करना है। ठीक, और ये कब लग सकता है सर? दो नंबर का आया तो हम सेकंड वाले से कर लेंगे। सुनो सुनो बच्चे सुनो, अंश अभी सुनो, मैं आपसे ये बोल रहा हूँ, ये कब पॉसिबल है, ये कब पॉसिबल है? ये तभी पॉसिबल है जब, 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 अ, परफेक्ट डिपेंडेंट होगा तब, जब डिपेंडेंट होगा तब। ठीक है, अब फटाफट से ये तो हो गया हमारा तीसरा question, what is the probability of best NPV. याद है ऐसा करते थे हम लोग, एक क्वेश्चन किया था जिसमें हम बेस्ट एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी ऐसा निकालते थे। तो मैं वही पूछ रहा हूँ, एनपीवी मत बताइए मुझे, बस इतना बता दीजिए कि बेस्ट एनपीवी आने का क्या चांसेस है, क्या प्रोबेबिलिटी है। बेस्ट के, बेस्ट कब आएगा एनपीवी? इसमें आएगा कि इसमें आएगा कि इसमें आएगा? Best, what is the probability of best NPV? Best NPV आने का कहाँ क्या probability? Sir point three, yes point three आया कैसे? लिख लो, पॉइंट थ्री आया कैसे, बस ऐसे ही पूछ लिया था। Sir point three into one into one is equal to point three.
सही, और कुछ नहीं पूछना है, सफिशिएंट हो गया। बस आपको ये समझना है कि ये भी एक मेथड होता है एनपीवी निकालने का, जिसको आप हर्ट्ज मॉडल बोलते हो। ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, बात समझ में आ गई। आगे चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर टू। रोहन का कहना ये शॉर्टकट थोड़ी ना, मैं शॉर्टकट तो बता भी नहीं रहा हूँ अभी तो, अभी देखो ना अभी आगे। केविन फॉर्मूला समझा नहीं सकता क्योंकि फॉर्मूला पोर्टफोलियो में ही समझ में आएगा। अगर मैं अभी यहाँ बोलूँगा भी स्टैंडर्ड डेविएशन, ये बोलूँगा मैं ए प्लस बी स्क्वायर, तो ये अभी समझ में नहीं आएगा कि मैं कहूँगा कि यार ये ऐसे होता है ए स्क्वायर, तो अभी मैं नहीं समझाना चाहता, वो पोर्टफोलियो में ढंग से समझ में आएगा। केविन का कहना ये जो फॉर्मूला है सर, आपने जो प्रेजेंट वैल्यू लिखा, ये प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा हूँ और मैं कुछ नहीं, फर्स्ट ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन उसका प्रेजेंट वैल्यू, सेकंड ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन उसका प्रेजेंट वैल्यू, और थर्ड ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन उसका प्रेजेंट वैल्यू। तो ये बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है समझने के लिए, मुझे नहीं लगता कि इसमें बहुत ज्यादा समस्या आएगी। हालाँकि मैं तो भी मैं कह रहा हूँ कि इसको मैं ऐसे यहाँ नहीं समझा सकता, इसको पोर्टफोलियो में ही डिस्कस करूँगा। ठीक है केविन, हालाँकि कुछ नहीं, इस पे फो-, अगर मैं इस पे फोकस ना करूँ, मैंने जो लिखा है उसकी अपेक्षा अगर मैं अमाउंट पे फोकस करूँ या डेविएशन का प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा हूँ, और कुछ मैंने किया ही नहीं। ठीक है जी, example number two, most danger, इसको संभाल लिया तो खेल खत्म। Yes sir, most danger example. चलो आ जाओ फिर से, इसमें भी मैं आपको आजाद करूँगा, आपको जैसे चाहे वैसे क्वेश्चन बना सकते हैं। एक लाख रुपए जा रहा है, एटी थाउजेंड आएगा, सिक्सटी थाउजेंड आएगा, पॉइंट सेवन और पॉइंट ईयर वन।
Year two eighty thousand, sixty thousand, point seven, point three, eighty thousand, sixty thousand, point seven और पॉइंट थ्री। बस दो ही साल है, ज़्यादा आप संभाल नहीं पाओगे, दो ही साल है। अच्छा सर, सवाल ये कि डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है? डिपेंडेंट कैश फ्लो है या इंडिपेंडेंट कैश फ्लो है? फटाफट से जवाब चाहिए। इंडिपेंडेंट है या डिपेंडेंट है? Independent cash flow, that's it. Requirement वही है। First calculate NPV, second standard deviation. Standard deviation cash flow में नहीं निकालना है, स्टैंडर्ड डेविएशन एनपीवी में निकालना है, स्टैंडर्ड डेविएशन एंड एनपीवी। और यहाँ यूज होगा हर्ट्स मॉडल का नहीं, यहाँ हिलियर मॉडल का यूज होगा। लेकिन हम भूल, अब हिलियर मॉडल क्या होता है हमको नहीं मालूम, हमको बस ये करना है, हमें, मुझे दो चीज चाहिए। अगर आपको कुछ भी नहीं पता, कुछ भी नहीं पता क्या हर्ट्स है क्या हिलियर मॉडल है, लेकिन आपको ये टेबल दिख रहा है, क्या इसके हिसाब से एक्सपेक्टेड एनपीवी तो निकल सकता है ना यार? कैसे निकालेंगे? एक तो ये वाला तरीका है, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है, और सर डिस्काउंटिंग रेट टेन परसेंट ले लीजिए, यहाँ लिख लेना भाई, नहीं तो उस पर भी ऑब्जेक्शन ले लेंगे बच्चे। टेन परसेंट इसलिए लेता हूँ क्योंकि थोड़ा जल्दी सॉल्व हो जाता है। टेन परसेंट। एक तो ये वाला तरीका है expected cash flow, expected cash flow, और दूसरा क्या तरीका मालूम है? एक पाथ ये हो गया एटी एटी, एक एनपीवी इस सिनारियो में, एक एनपीवी ऐसे आ जाएगा, एक एनपीवी ऐसे आ जाएगा और एक एनपीवी ऐसे आ जाएगा। टोटल चार एनपीवी निकालना पड़ेगा अगर हम पाथ वाइज जाते हैं तो।
तो दो तरीके हैं करने के। पहला तरीका ये है कि आप expected cash flow first year का निकालिए, सेकंड ईयर का निकालिए, डिस्काउंटिंग कीजिए, एनपीवी आ जाएगा। दूसरा तरीका है पाथ वाला, एक पाथ, दो पाथ, तीन पाथ और चार। किससे करेंगे? याद रखना कि हमको स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकालना है। सर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना, और किसमें निकालना स्टैंडर्ड डेविएशन? हमें निकालना है एनपीवी। निशिता हम ईयर वाइज कर लेंगे लेकिन फिर फंसेंगे। मालूम है कहाँ फंसने वाले हैं हम लोग? सर हम फंसने वाले हैं स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन का कैसे करोगे फिर? और स्टैंडर्ड डेविएशन कैश फ्लो में नहीं चाहिए मुझे, मुझे चाहिए स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी। सोचो यार, चलो एक्सपेक्टेड एनपीवी तो आप निकाल लोगे, लेकिन स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकलेगा, समस्या ये है। स्टैंडर्ड डेविएशन में तो मुझे एनपीवी चाहिए ना, एक दो तीन चार, फिर एक्सपेक्टेड एनपीवी, फिर बोलेंगे कि यार अगर ये होता तो ये होता तो, वो चाहिए ना यार, इसलिए मुझे पाथ वाइज निकालना पड़ेगा। बाकी आप कर सकते हो पाथ वाइज, ठीक है। तो जब अपने हिसाब से करवाना है तो पूछते ही क्यों हो आप? सॉरी। पहला पाथ मैं, क्या मेरा लिखना जरूरी है? नहीं सर, एटी थाउजेंड, एटी थाउजेंड एक बार लिख लेता हूं, eighty thousand into point, divide वाले इस तरीके से भी कर सकते हो, plus eighty thousand into point eight two six. आगे मैं ये एनपीवी एनपीवी नहीं लिखूंगा, मुझे सीधा सीधा एनपीवी निकाल कर बताया करो, वैसे भी एग्जाम्पल चल रहा है। और सर माइनस कितने से कर देंगे? माइनस करेंगे एक लाख। पहला पाथ से एनपीवी कितना आया? पहला पाथ से एनपीवी कितना आया? Eighty thousand into point nine zero nine M plus और eighty thousand into point eight two six M plus M R C minus three eight three double eight double zero, right, three double eight double, ठीक है। सेकंड पाथ, अब सीधा एनपीवी एनपीवी बताओ आप, आपके पास कैलकुलेटर है और मुझे इतना मालूम है कि मुझसे ज़्यादा अच्छा कैलकुलेशन आपका है। Nishita three double eight double zero सही है, सही है, सही है। मानसी का भी सही है, three double eight double zero.
Second first year eighty thousand, eighty thousand into point nine zero nine, Vaijanti का sir two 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 eight zero second का two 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 eight zero, third two zero six two zero मेरा आंसर। हाँ वैजंती सही है, two zero six two zero. And last path, हाँ सब सही है। अनंत का कहना है सर लास्ट का फोर वन डबल जीरो आ रहा है, फोर वन डबल जीरो। मैं इसको रफ कर देता हूँ क्योंकि यार ये तो लिख ही लिया होगा बच्चों। ये आया था three double eight double zero. हाँ फोर वन डबल जीरो सही है। पहला question three double eight double zero आने का क्या प्रोबेबिलिटी है? एनपीवी three double eight double zero आने की क्या प्रोबेबिलिटी? हाँ कल जूम मीटिंग रखेंगे। पॉइंट सेवन नहीं, पॉइंट सेवन नहीं, पॉइंट सेवन नहीं, जॉइंट प्रोबेबिलिटी होता है point seven into point seven, point four nine. कभी भी जॉइंट प्रोबेबिलिटी लेते पॉइंट फोर नाइन। टू टू एट जीरो आने का क्या प्रोबेबिलिटी है? Point seven into point three, point two one, point seven into point three, point two one, और ये कितना जाएगा? Point zero nine.
Point zero nine, point two one, point zero nine, बिल्कुल सही है। अभी हमको चार चीजें पता लगी, एक्सपेक्टेड एनपीवी पता है, हाँ। क्या हमें प्रोबेबिलिटी पता है? यस। तो क्या हम स्टैंडर्ड एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल सकते हैं कि हाँ सर एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल सकते हैं। तो चलो एक काम करते हैं, हम लोग एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालते हैं। हमको ये पता है, हमको ये पता, हम निकाल रहे हैं एक्सपेक्टेड एनपीवी और हम निकाल रहे हैं स्टैंडर्ड डेविएशन, खत्म हो गया ना यार, बस इतनी सी बात है। और एक्सपेक्टेड एनपीवी आ भी गया बच्चों का 28390। मैं सीधा लिख लूँ ना भाई, मेरा लिखना तो जरूरी नहीं है ना यार, ये तो सबको आता है अच्छे से, ना जाने कितने बार एक्सपेक्टेड एनपीवी किया। सर ये जो एनपीवी इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, यस 28390। अभी हम क्या कर रहे हैं, इसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी निकाल रहे हैं। कितना कितना था सर? Thirty eight eight hundred, thirty eight eight hundred minus two eight three nine zero square, और इसका प्रोबेबिलिटी था point four plus double two eight zero, double two, double two नहीं triple two, eight zero minus two eight, और प्रोबेबिलिटी कितनी थी? Point two one plus two zero two six zero, two zero six two minus eight three nine zero square की प्रोबेबिलिटी थी पॉइंट टू वन।
plus forty one hundred minus two eight nine और इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट और इसको स्क्वायर रूट किया, स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया है one one two five seven, one one two five, correct. ठीक है, अब इसका शॉर्टकट है सर, अब क्या शॉर्टकट है? हाँ भाई इसका भी शॉर्टकट है, ये सब चीज पता है। और अब पिक्चर में हर्ट्स मॉडल नहीं आएगा। हर्ट्स मॉडल कब आता? तो लास्ट में 0.09 है। हाँ ये सॉरी ठीक से लिखा नहीं था, ये 0.09 है प्रीति, 0.0। तो मैंने ओहो यहाँ की बात कर, 0.0, ठीक है। हाँ निशिता, यहाँ हर्ट्स मॉडल नहीं लग सकता क्योंकि यहाँ perfectly dependent cash flow, perfectly dependent cash flow नहीं है। ये जो कैश फ्लो है ये कैसे कैश फ्लो है सर? ये इंडिपेंडेंट कैश फ्लो है, इंडिपेंडेंट कैश फ्लो है। अगर इंडिपेंडेंट कैश फ्लो है तो यही एनपीवी निकालने का, ये जो आपने निकाला है ना कितना 11257, यही एनपीवी निकालने का और एक तरीका है, एक शॉर्टकट है। और वो शॉर्टकट कहाँ से आया? वो शॉर्टकट आया हिलियर मॉडल से। अच्छा सर, वो कब लगेगा सर? जब जो कैश फ्लो है वो परफेक्टली, वो जो कैश फ्लो वो इंडिपेंडेंट हो तब लगेगा। एक बार लिखे क्या? हाँ, याद रखना चार पाँच क्वेश्चन से जैसे क्वेश्चन देखोगे ना यार मजा आ जाएगा आपको, यार वाह क्या सीखा। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं लगा रहा हूँ हिलियर मॉडल। पहले ये है, अब लिखोगे अल्टरनेटिव है standard deviation, Hillier model, Hillier model is used.
सर स्टैंडर्ड डेविएशन कौन सा वाला फाइंड करेंगे? हमें तो स्टैंडर्ड डेविएशन एनपीवी ही निकालना है, बस किस तरीके से निकालेंगे, बस एनपीवी का ही स्टैंडर्ड डेविएशन है। Hillyer model is used to calculate standard deviation of NPV when cash flows are independent. ठीक है सर। सर करना क्या है? करना वही है जो हर्ट्स मॉडल में। सर मतलब मतलब वही सिंपल है, expected cash flow first year का चाहिए, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो मुझे सेकंड ईयर का। ठीक है, ठीक है सर, फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो चाहिए। अच्छे से नोट कर लो इसको, क्योंकि इसमें ना पता नहीं, पर मेरा इतना अनुभव है, आप किसी से भी हिलियर मॉडल के विषय में पूछोगे और कुछ कॉन्सेप्ट पूछोगे, लॉजिक पूछोगे, तो पता नहीं मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि कोई बताएगा नहीं कि क्या हो रहा करके। वो कहेगा भैया फॉर्मूला है, फॉर्मूला याद करो, बस वो फॉर्मूला मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, अब ध्यान से भर समझना। अब मैं नहीं समझाऊँगा, मैं तो होमवर्क देने वाला हूँ कि ऐसा क्यों हुआ करके। पहले, पहले करना क्या है सर, पहले लॉजिक की बात करते हैं। क्या मुझे फर्स्ट ईयर का, जैसे हर्ट्स मॉडल में कर रहे थे वैसे हिलियर्स में कर रहे हैं, क्या मुझे फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकल सकता है? वैजंती का आंसर आ गया सर सेवेंटी फोर थाउजेंड। चलो तो अब मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ कर रहा हूँ फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश ईयर वन का लिख ही लेता हूँ यार, eighty thousand into point seven, sixty thousand, अस्सी into point seven thousand two point दस थाउजेंड टू पॉइंट, तो ये आ गया था सेवेंटी फोर थाउजेंड, ये आ गया था हमारे फर्स्ट ईयर। ऐसे ही कब का निकालोगे? ईयर टू का। वैजंती ईयर वन का सेवेंटी फोर थाउजेंड आ रहा है, मैं ईयर टू की बात कर रहा हूँ, और वैजंती का कहना सर ईयर टू का भी उतना ही आ रहा है, क्या बात कर। अच्छा eighty thousand into point four nine लिख दूँ क्या? लिखा होना चाहिए eighty thousand two four nine plus सर हमने eighty thousand into point seven कर दिया था, वही तो गलती हो जाती है। Sixty thousand into point two one, sixty thousand two point two one plus eighty thousand into point two one, eighty thousand point two one plus sixty thousand into point zero nine. Point four nine क्यों किया? क्योंकि मैं कह रहा हूं, मैं ये पूरा निकाल रहा हूं ना यार, तो ये कैश फ्लो की आने की क्या प्रोबेबिलिटी है? Point seven into point seven, इसकी point seven into point three, इसकी point three into point seven और इसकी point three into point three. Sir कौन सा वाला क्वेश्चन? वही गोल्ड माइन वाला, याद है? पाँच हजार पाँच सौ प्राइस था, तो पॉइंट ऐसा कुछ किया था हमने। हाँ हाँ सर याद आ रहा, याद आ रहा। इसका भी आंसर कितना आ गया? सेवेंटी फोर। ठीक है, यस। अभी सुनो भाई, सुनो ध्यान से। हाँ बिल्कुल सही, याद है वो क्वेश्चन से ना बहुत कुछ सीखने को मिला है, ऐसा नहीं है। अब यार हमको चाहिए standard deviation of cash flow first year का। हाँ सर, मतलब सर हर्ट्स मॉडल में क्या कर रहे थे, वही तो कर रहे थे, और यहाँ भी वही कर रहे हैं यार, टाइम पास करवा रहे हो सर। टाइम पास काश मैं करवाता आपको, टाइम पास नहीं करवा रहा हूँ। मैं निकाल रहा हूँ standard deviation of cash flow first year का, निकाला जा सकता है। Yes sir, eighty thousand minus seventy four thousand square into point seven plus sixty thousand minus seventy four thousand square point three और स्क्वायर रूट। चलो बातें कम काम ज्यादा, फटाफट से काम करते हैं। डेविएशन निकाला कोई?
Eighty thousand minus seventy four thousand into equal to into point seven M plus sixty thousand minus four thousand equal to nine one six five. हाँ प्रीति सही है, नाइन वन सिक्स। ये फर्स्ट ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन निकला नाइन वन सिक्स फाइव। तो बहुत बड़ा है, ठीक है सर, कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। Eighty thousand minus seventy four thousand square two point four nine, sixty thousand minus twenty four thousand square into point two one, eighty thousand seventy four thousand square into point two one plus sixty thousand minus thousand square in point, और इसका क्या करेंगे, स्क्वायर रूट। किशन, निशांत, सबका आंसर आ गया और उनका कहना है सर सेक-, सेकेंड ईयर का भी आ रहा है nine one six five, nine one six five. बस पीवी करना है और कुछ बचा क्या है। Nine one six five first year का है, nine one six five second year का है, और डिस्काउंटिंग किससे करना है, डिस्काउंटिंग हमको टेन परसेंट से डिस्काउंटिंग करना, आंसर आ जाएगा। और आंसर क्या आएगा सर, आंसर यही आएगा one one two five seven. Simple तो है यार। आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा वन वन टू फाइव।
One five nine zero six आ ही नहीं सकता, आंसर आएगा वन वन टू फाइव सेवन, नहीं तो आपका कॉन्सेप्ट ही गलत, गलत है, कहीं गड़बड़ी है। आंसर आएगा one one two five seven. It means मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि आपके आंसर जो पहले निकाला था ना, पहले पाथ वाले तरीके से आया था ना आपने, पाथ वाले तरीके से कितना आंसर आया था हमारा standard deviation of NPV. Sir path वाले जो तरीके है वो आया था, पता नहीं मेरे वन वन टू फाइव सेवन आया था ना यार, तो यहाँ भी वन वन टू फाइव सेवन आएगा। आप लोगों का कैलकुलेशन गलत है, गलत है, गलत है, क्योंकि आप लोगों ने मेरी बात ही नहीं सुने। अभी बात अगर हर्ट्स मॉडल और हिलियर मॉडल्स एक ही कर रहा है तो फिर हम दो पढ़ते ही क्यों? अभी कहानी बाकी है दोस्तों, कहानी बाकी है। और मैं तो बड़े प्यार से फॉर्मूला लिखवाने वाला था और आपने पहले निकाल दिया। चलो अब सुनना ध्यान से, अब ध्यान से सुनना मैं क्या करने जा रहा हूं, अब मैं क्या करने जा रहा हूं, यही बाकी है, यही तो समझाना है यार। और प्लीज मेरा सपोर्ट करना यहाँ थोड़ा सा। सर कॉपी में काटना पड़ेगा, मैंने बोला थोड़ी था बनाने के लिए, आपने क्यों बनाया, आपकी गलती। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी इसी standard deviation of cash flow square. Sir square क्यों? क्योंकि एक वेरिएंस नाम सुना होगा, वेरिएंस, वेरिएंस, हाँ सर स्टैंडर्ड डेविएशन को हम स्क्वायर करते थे, उसको वेरिएंस बोला जाता था। पूरा पोर्टफोलियो ला दिया हूं मैंने यहाँ, पूरा पोर्टफोलियो है। और कभी-कभी ये नाम सुना है कि यार ए प्लस बी स्क्वायर, जिन्होंने पोर्टफोलियो किया होगा ना उसको अच्छे से पता, ए प्लस बी स्क्वायर बोलो क्या आएगा sir, A square plus B square plus two A B. हाँ सर ये मैट्रिक्स है, हाँ ये मैं बाद में, अभी मैं इस पे आ नहीं रहा हूँ, मैं सिर्फ वेरिएंस निकाला स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर, ठीक है। टू प्लस, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, अब स-, मैं, मैं आपसे पूछूंगा, मुझे बताना। पावर फोर।
हे भगवान, अभी ये बताओ, अभी सुनो, ये बताओ मैंने क्या किया है। अभी ये तो सर वेरिएंस लिखा आपने मालूम है, ठीक है, अभी ध्यान से कर रहा हूँ सर। मतलब सर आप 9165 को स्क्वायर कर रहे हो, यस, 9165 को स्क्वायर किया तो सर यहाँ आप 1.10 पावर 1 लिखते थे ना, हाँ, तो मैंने अब लिखा 1.10 पावर 2, ठीक है। और फिर आपने सर यहाँ वेरिएंस लिखा 9165 स्क्वायर, यस, तो अब ये भी 1.10 पावर 2 होता था, पर मैंने इसको पावर क्या लिख दिया 4। ऐसा क्यों किया ये मैं समझाऊँगा, रुक, मुझे सबसे पहले आंसर चाहिए, आंसर चाहिए सर। फॉर्मूला यहाँ क्या बनेगा, 1 इंटू एन, छोड़ो ये बाद में लिखूँगा, इसको अभी काट दो, यहाँ 2 और 4 ही रहे। हाँ, एक जवाब है कि सर यहाँ 2 और 4 इसलिए हुआ है, काश यार ये जवाब बाकी लोग दे पाए। मैं जब इतना यार हद हो गई, लोगों को ये नहीं मालूम, पता नहीं, सोच नहीं पाते, पता नहीं बोले रट लो 2 और 4 क्यों किया, रट नहीं रहा है, काश आप समझ में आ जाए। मुझे फाइनल आंसर चाहिए अंश, क्योंकि मैं भी जानता हूँ बड़ा फिगर आएगा, ये बड़ा फिगर आएगा, मुझे फाइनल आंसर चाहिए सर 9। और इसको सुनो, इसको स्क्वायर रूट भी कर देना, टेंशन नहीं खत्म, स्क्वायर रूट भी कर दो इसको, एक बार इसका स्क्वायर रूट भी कर देना। मैंने अब फॉर्मूला बनाया, फॉर्मूले में ये किया वेरिएंस और उसका फिर क्या किया मैंने स्क्वायर रूट। आंसर चाहिए, स्क्वायर रूट करके बताओ आंसर कितना आ रहा है सर, 11,260। और हमको आंसर कितना चाहिए था, हमको आ-, आंसर चाहिए था 11257, लगभग उतना ही है, थोड़ा सा फ्रैक्शन की वजह से आ सकता है। 1126, ये था हिलियर मॉडल।
ठीक है सर, वेरिएंस क्यों ले रहे हो ये भी मैं समझाऊँगा, रुक जाओ अभी, ज्यादा मैं कैलकुलेशन पे नहीं जा रहा हूँ। हिलियर मॉडल आंसर हमारा मैच होगा सर। हिलियर मॉडल में करना क्या है, बस करना क्या, ऊपर वेरिएंस लेना है। वेरिएंस क्यों लिया जा रहा है वो मैं आपको समझा दूँगा। और सर नीचे क्या लेना, बस नीचे वाला पार्ट हमको समझ में आ जाए तो ऊपर वाला तो ठीक है, वो तो हम संभाल लेंगे। नीचे वेरिएंस को फिर मैंने स्टैंडर्ड स्क्वायर रूट कर दिया। हाँ बिल्कुल सही, यही तो चीज है यार। सर इसको स्क्वायर रूट किया है तो यहाँ पावर वन है तो वन इंटू टू हो जाएगा, और सर यहाँ पावर टू होता है तो टू इंटू टू फोर हो जाएगा। सिंपल तो है यार, इसमें लॉजिक के साथ करोगे तो बिल्कुल सही बोल रहे हैं। सर रेट को क्यों डबल करते हैं हम लोग, हम फैक्टर को क्यों डबल कर रहे हैं, तो फैक्टर को क्यों डबल कर रहे हैं वो मैं वो, वो तो लॉजिक है, बाकी वेरिएंस क्यों लिया जा रहा है वो मैं समझा दूँगा, उसका कोई दिक्कत नहीं। हाँ जी, सब लोगों का हो गया है, ठीक है। मुझे थोड़ा बहुत डिस्कशन करना है वेरिएंस के मैटर पे, पर सुनो अभी मैं ये कह रहा हूँ कि मैं वेरिएंस के मैटर पे बहुत सारी चीज़ें डिस्कशन कर सकता हूँ। अभी बस मेरा ये है कि यार अभी हम मेरे ज़्यादा कैलकुलेशन पे ना जाऊँ कि वेरिएंस क्यों लिया जा रहा है। अभी मेन मुद्दे की बात है कि यार क्वेश्चन में अभी जितना भी पढ़ा, आज पूरे दो घंटे हमने इस चीज़ में यूज किए हैं, बस मेन मुद्दे की बात आपको याद रखना, हर्ट्स मॉडल और हिलियर्स मॉडल, इसका नाम है हिलियर्स मॉडल। सर एक ही बात है बस, हर्ट्स मॉडल कहाँ यूज होता है, जहाँ अगर cash flow, cash flow perfectly dependent हो, और हिलियर्स मॉडल कहाँ यूज होता है, अगर कैश फ्लो इंडिपेंडेंट हो। ठीक है, इतनी सी बात हमको समझना। और सर हमको स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालना है, तो मैंने कहा कि अगर आपको ये समझ में नहीं आता है, ये समझ में नहीं आता है हिलियर्स मॉडल, तो भी आप स्टैंडर्ड डेविएशन हम जैसे कर रहे थे सिंपल वाले तरीके से, पाथ वाले तरीके से, हम ऐसे भी निकाल सकते, इसमें कोई दिक्कत की। मैं फिर से बोल रहा हूं कि आप इस पाथ वाला तरीका हर जगह चलेगा, चाहे हर्ट्स हो, हिलियर्स हो, डिपेंडेंट हो, इंडिपेंडेंट हो, कुछ भी क्यों ना हो, अगर आप पाथ से कर रहे हो तो कभी गलत हो ही नहीं सकता। लेकिन जहाँ आती है इन लोगों की बात, तो फिर इन पे कंडीशंस है कि हिलियर्स कब लगाना और हर्ट्स कब लगाना।
अब मैं आपको एक क्वेश्चन दिखाना चाहता था, करवाना चाहता था, तो सवाल ये है क्या आप लोग इस स्थिति में हो कि एक क्वेश्चन कर सकते हो? हाँ, पाथ इज रामबान, तो मैं वो रामबान ही देखना चाहता हूँ बस। तो सवाल ये है क्या आप अभी क्वेश्चन बनाने की स्थिति में हो? एटलीस्ट एक क्वेश्चन देख तो लेते हैं। यस, ज्यादातर बच्चों के जवाब आ रहा है यस, तो एटलीस्ट देखते हैं कि कैसे करना। और मेजोरिटी ही मेन है, मेजोरिटी। बहुत सारे क्वेश्चन है भाई, बहुत सारे क्वेश्चन। चलो पहले सिंपल वाला क्वेश्चन, छोटा वाला ही देख रहा था, छोटा वाला क्वेश्चन, तो ये सबसे छोटा दिखा मुझको। हाँ सर इसको बना लेते हैं, टेंशन खत्म। यस, यही सबसे छोटा दिख रहा है। पढ़े, इससे छोटा क्वेश्चन नहीं है सर। पांच मिनट पढ़ते, एक बार पढ़ते तो यार, पढ़, पढ़ने में क्या दिक्कत है। आ, सर ये क्वेश्चन जो है आईसीएआई का टी वाई के, यस टी वाई के वन। भाई साहब कुछ नहीं लिखा किताब में, बुक में देखोगे कुछ भी नहीं लिखा इसके मैटर पर, क्वेश्चन उठाकर दे दिया, बोले बना लो बच्चों। बेचारा जो बच्चा सेल्फ कर रहा है वो कहाँ से बना ले। तो लिखा Skylark Airways is planning to acquire light commercial aircraft for flying class. Investment कितने का हो रहा है सर? इन्वेस्टमेंट है पाँच पचास लाख का, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, पचास लाख का इन्वेस्टमेंट है। और कैश फ्लो आफ्टर टैक्स दिया, वाह ये तो सी एफ ए टी निकाल कर दे दिया, सी एफ ए टी निकाल कर दे दिया। और कितने साल का है? तीन साल का, पहले साल का, दूसरे साल का और तीसरे साल का, ठीक है। The company wishes to take into consideration all possible risk factor relating to airlines operation. The company wants to know. सबसे पहले एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है। क्या एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाला जा सकता है? अ, राहुल क्लास के एंड में आज मैं नहीं करवा पाऊंगा क्योंकि क्लास के एंड वेरिएंस का लॉजिक समझाने के लिए कम से कम मुझे पंद्रह मिनट चाहिए। कल आते ही मैं वेरिएंस का लॉजिक समझा दूंगा। हाँ, पहला काम है, क्या हम एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाला जा सकता है? यस। एज्यूमिंग, बेटे शब्द को पढ़ो, इंडिपेंडेंट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। इंडिपेंडेंट के लिए कौन सा मॉडल लगाओगे, हिलियर्स की हर्ट्स?
इंडिपेंडेंट बोला है। हिलियर्स के लिए कौन सा लगेगा? हिलियर्स के लिए, sorry independent probability distribution, independent sir Hillier's, yes Hillier's. लेकिन हिलियर्स सोचना कब है सर? हिलियर्स तो तब सोचना है जब डेविएशन निकालने के लिए बोलेगा, जब डेविएशन निकालने के लिए बोलेगा तब हिलियर्स सोचना है ना, हमें हिलियर्स अभी सोचना नहीं है। एनपीवी में कोई मतलब ही नहीं है कि हर्ट्स की हिलियर्स की डिपेंडेंट की इंडिपेंडेंट मायने नहीं रखता। एनपीवी बोलेगा तो वहाँ कुछ नहीं सोचना। हाँ, जब डेविएशन बोलेगा तब हमको सोचना है कि हमको कौन सा लगाना है। तो पहले तो एनपीवी निकाले। एनपीवी कैसे निकालेंगे सर? डर नहीं लग रहा आपको? पाथ वाले तरीके से कोई है हिम्मत, किसी में है दम, पाथ वाले तरीके से निकाल सकता है? पता है ना कैसे बनेगा? हाँ सर, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, फिर एक दो तीन चार सेकंड ईयर में, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, फिर एक दो तीन चार, फिर चल रहे। कोई है पाथ वाले तरीके से करोगे तो, तो, तो खेल खत्म हो जाएगा। यस सर, पाथ वाले तरीके से कर ही नहीं सकते, कर ही नहीं सकते। आपकी पाथ वैसी तो कॉपी आपकी छोटी सी है, आप तो कहाँ बाहर चले जाओगे। ठीक है सर, ठीक। तो सबसे पहले हम क्या करें सर? सबसे पहले हम एक्सपेक्टेड कैश सीएफएटी निकालते हैं सर। हाँ सर, ईयर वाइज करते हैं, एक्सपेक्टेड सीएफएटी निकालते हैं। यस, जल्दी से स्पीड से काम होगा। टारगेट ये है कि अभी बज रहा है नौ बज के दस मिनट। सर होमवर्क, होमवर्क दे दूं? नहीं यार, एक क्वेश्चन तो करवाने का बनता है। इस क्वेश्चन को मैं करवाऊँगा, कल क्लास है, अभी मैं क्लास ओवर करूँगा। हाँ, इस क्वेश्चन को आपको होमवर्क नहीं दे रहा हूँ मैं, फिर से बोल रहा हूँ, मेरी बात सुनोगे? इस क्वेश्चन को मैं करवाऊँगा कल, कल क्लास रहेगी। अगर जो होमवर्क कर लेते तो बहुत अच्छी बात है, और जो होमवर्क कर लेते तो वो बाद में भी ज्वाइन कर सकते। कल क्लास कितने टाइम रहेगी? Same time seven to nine.
इवनिंग। जूम मीटिंग भी उसी के आसपास रहेगी, ठीक है। जूम मीटिंग का मैसेज सुबह ही आ जाएगा, तो कल क्लास रहेगी। और कल पहले मैं ये क्वेश्चन करवाऊंगा, तो आप बाद में जो होमवर्क कर सकते हो वो बाद में पंद्रह मिनट बाद ज्वाइन करोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है जी, ठीक है। और कल और भी क्वेश्चंस होंगे, फिर कल देखते हैं कि कल हमारा कितना कवर हो पाता है, नहीं हो पाता। कल ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा, ऑलमोस्ट खत्म। सुबह नहीं, इवनिंग में क्लास रहेगी, सुबह नहीं रहेगी, इवनिंग में, शाम को रहेगी क्लास। हाँ निशांत, मुझे मालूम है हो जाएगा, पर फिर भी क्योंकि एक मेरा फर्ज बनता है एक क्वेश्चन का, तो मैं वो क्वेश्चन आपको करूँ। कल मॉर्निंग कर लूँ, आप पहले डिसाइड कर लीजिए। अगर बोलो मैं फ्री हूँ भाई, मुझे जब बोलोगे मैं क्लास ले लूंगा। पहले क्या आप लोग आपस में लड़ोगे, उससे अच्छा है कि okay bye bye good night. आप लोग डिसाइड कीजिए। वैसे कल इवनिंग फाइनल है, इवनिंग बेटर है, इवनिंग फाइनल है, ठीक। Thank you so much, bye bye, good night.